हाई एवरिवन तो आज की वीडियो में हम लोग बनाने वाले हैं एक दम क्रिस्पी करारी देखा आपने कितनी अच्छी आवाज इसके सुनिया आपने एक टिक्की आपको कट करके दिखा देती हूं यह देखिए एक दम बढ़िया वाली आलू टिक्की हम बनाएंगे दिल्ल यहां देखिए हम लोग ने एक बोल में आदा कब जितना चैने की दाल को आदे घंटे के लिए पिगो कर दिया था यह देखिए इस तरीके की दाल भीकर तयार हो गई है आदे गंटे के लिए आप चाहे दो बीना भीकोई भी बना सकते हैं अगर भीको की बनाएंगे तो ब हमें बनानी है कि साथ ही में ढाल देंगे थोड़ासा नमक आत्स यह समय लगाएंगे लग बग 2 सीटीयां दो सीट्यों के बाद हो पूरा प्रेशर ख़तम होने थेगे और 2 सीट्यों में गरेका धाल घ्ड़ी है की नहीं है भीको अब बिल मिक्स नहीं हो एस और आपको पक तरह असको झालया बिएक रूहर एक बंग पिरिय आ है किभी रिटी तरढ में एक बोल में अगल कर दिया Twice शुरी आपड देल धाल ऊफिक में गडनी है यह तो श्छक बलिया श्ता प्पंग कर लेगे एक सायतर अपन श्पोन के सायतर से हैं इस तरह से पेस्ट बालेंगे, सेम इसी तरीके से, हमने मटर को बॉइल किया और एक स्पून या फोकी सायता से इसको आप क्रश कर सकते हैं, यह भी इसमें एड कर देंगे, साथी में जाएगा थोड़ा सा कटा हुआ पनीर, और इसी के साथ में हम लोग इसमें डाल देंगे, थोड़ी सी कटी हुई हरी मिर्ट बिलको बारी बारी काट करके डाल दिया, थोड़ा सा अरा धनिया भी हमने चॉप करके एड कर दिया, बहुत ही बढ़ी टेस्ट आएगा इसका, इसी के साथ में डाल देंगे थोड़ा से रेड चिली फ्लेक्स, इसकी जगे पर आप लाल अब सबी चीज़ों को हम लोग एड कर देंगे यहां पर बढ़िया से इसको मिक्स करेंगे और यह लीजी तियार है हमारी बिलकुल एक दम चटकारे दार स्वादिस्ट एक तम टीस्टी वाली स्टफिंग जो मारी टिक्किक अंदर जाकर उसका स्वाद दुगना कर देगी अब यहां हम लोगों ने ले लिए है दो अबले हुए आलू, आलू कामने पहले से उबाल करके थंडा कर लिया है आप जब भी आलू की को रेसिपी बनाए तो आलू को पहले उबाल करके थंडा कर ले उसके बाद में आप जब भी को रेसिपी बनाए तो इस तरीके से बना या इन स्ट्फिर शचितान के मैश कर रहे है यह अपर देखे हम रॉड़े मसाली को मैश कर लिया है तो यह अपर देखे हम दञे शवदना साहि समे नमक दालें गई पाउडर जो तेस्ट आपने और ही लिए फाउडर पाउड्र प्रॉडर छीज फूटर कोไดं है, पढ़ना टिकी अ लिएन पाउडर के अदिक और बड़े चम्मत जितना अरण पाउडर एड कर दिया ज़र पड़े तो हम और भी एड कर सकते हैं क्योंकि हम इसका डो इससे बना एक बिल्कुल चिप चिप चिपन ना लेगे अब इसमे बड़िया सा क्रिस्पी नैस और बड़ी असा फ्लेवर देने के लिए हम इसमे डाल आटा ऐसा लगना चाहिए कि आपके हातों में आप बिल्कुल भी चिप केना तो बैस सभी चीजों को हमने कर लिया है बड़िया से मिक्स और यह देखिए हमारा आटा बिल्कुल लगकर के तयार हो गया है इसको हमें कोई सैट वगरा नहीं करना है रेस्ट नहीं देना और इस तरी के आटा में लगाया हमारे फिंगर पर बिल्कुल भी नहीं चिपक रहा है ऐसा ही आटा आपको लगा कर तयार करना है चलिए हमारी टिक्की बनाना स्टार करते हैं तो यहां देखिए हम आलू में से निकालेंगे थोड़ा से पोर्शन और उसको एक पेड़ी के तर अर रसे हम अपने उसमें एपनी स्टफिंग को फिल करेंगे तो यहां देखिए थोड़ी से स्टफिंग लेंगे बीच में इसकी केविटी जैसी बना देगे जिसको हम बढ़ने में behöver आसाणी होगी और थोड़ी से स्टफिंग लेकर इसके भीचोबीच आल देगे यह कर देंगे चारो तरव से एक दम बराबर और बढ़िया से हम इसको बना लेंगे यह देखिए बढ़ और उंगलियों के साहता से इसको हम इस तरह से कवर कर देंगे बिल्कुल एक दम फ्लैट और आप इस तरीके से बना लिए तो आप चॉपिंग बोर पर जो सर्फेस है उस unless we go do the peach, then we can reflect it with a cole यह देखिए हमारी टिक्की बने कियार हो गही है, कितनी बढ़ु रही है इस तरीके से हम वाकिर टिक्की भीत भीपना कर की कियार करेंगे इकर बढ़िया, बिल्कुल फ्लैट, बिल्कुल क्रैक्स, नहीं होने चाहिए, तो बस हम इसी तरह के से उल्दी बना लेते हैं तो इक और टिक्के आपको बढ़ करका देती हूं, इस तरह के आपको पेड़े को फ्लैट कर लेना है, फ्लैट करने के बाद में बीच में कैविटी बनाएंगी थोड़ी सी और उसके बीच में हम लोग डालेंगे हमारी स्टफिंग, द्यान रखिए का स्टफिंग आपको इतनी भी नहीं बढ़नी है कि वो निकल की बाहर आने लगे इतनी इतनी ही आपको फिलिंग इसके इंदर डालनी है यह फिलिंग का जो टेस्ट व इतना बढ़िया आता इतना लाजवाब आता है कि आप खाते रह जाएंगे आपको बहुत जाद पसंदाएगी एकदम जैसे मिलती है ना मार्केट में पिलकुल ऐसी ही आपको लगेगी तो आ जहां आपको पहले our को गरना है अचा इसे आप यहीत आ रही है और हम्ने अच्KA को का जिया है है यहां कंड लो अच्छी हा टाला इन लो अरेग को यहां तहिं दैखीग्ट्रिय के चारो तरफ थाराना है इसके ऊपर नहीं आ रहा है बस इतना ही आवाइ उमेंट आप सि तो इसके लिए हमें यही करना होगा कि जो ओई है वो थोड़ा कम भरें जिसकी जो टिककी किनारे है वो भी बढ़िया से सिक तियारो एक डाम क्रिस्पी कलारे जैसे मार्केट में मिलते है बिल्कुल वैसे बस हम क्या करेंगे बीच बीच में इस तरीके से हम इस पून की सायत अब है मैं आपको टिककी हमारी है ना इसके चारो तरफ आप देखिए आपको को गोल्डन होडन जैसा कलर नजर आנה लगे गहर यहां देखिए इसका मतलब जो हमारी टिककी है वो नीचे तो बस आप आप ओल्फी तो आपके बढ़िया बनेगे और अगर आपने गड़ा डाल दिया तो आपने डाल डाल दिया तो उपर निचे दोनों सेक्ष्च्छर आता है वह नहीं आपाएगा तो यहां पर देखिए दोनों तरफ से लो लो फ्लेम पर हम इसको सेले अपाएगा तभी तो टिककी बढ़िया लगे गी देखनें बिया खाने तो बस बढ़िया आसर के कलाराने तक हम फ्लेम को मीडियम स्ख्टयम के नीच से और ये देखिये फइनली पॉरी तिककी सुकर के तयार हो गँढ़ रहे है ये एक तम परफट्ट लग रही है तिककी में आपको पास से ऎ दिखाते हूँ, यह त्यार है हमारे vivo yitali क sabemos यहां देखें, कितनी त्यार है कoritकी अड़ी आवाय मिलती हैny, ज़ाल गलियों में हमक्या खाते हैं, वही त्यार है एकदम perfect तरीके से जैसे मैं आपको बताया है बिल्कुल इस तरीके से बनाईएगा आपकी टिक्की एकदम perfect बनकर कर तयार होगी और ये देखिए इसकी stuffing कितनी बढ़िया लग रही है अंदर से देखने में पता चल रहा है ना कितनी tempting होगी और ये देखिए सुनी ना आपने इसकी हवाच कितनी क्रिस्पी और क्रंची बनी है एकदम perfect ये देखिए एकदम बड़ी ऐसी सिक्की है हमारी तिक्की अंदर तक बिल्कुल अच्छे से सिक्कर तयार होई है तो चलिए अब हम इसको सर्फ कर लेता है तो जैसे हम ठेले पर मि मृइट खामर्थ तस स्क्रेम का फिल्क्रल करेंगे हैज मृइटो से मृइट इस में दाले तोड़爆 यई हान तो भी मिंसका ना भी में हमने फोरे चीनी थी प्र शुच शाहा करते लें अरथ öğऑे जाना शेमी टोड़िया थोड़ इंबल ये ना ऑन हुगतिती 10 य और जा तोड़ा सा रेट चिली फ्लेक्स लाल मिच का पाउडर थोड़ा सा भूना जीरा और थोड़ा सा चाट मसाले एक तम टैंगी फ्लेवर के लिए तो यह देखिए तयार है हमारी एक दम स्ट्रीट स्टाइल आलू टिक्की की चाट बहुत ही बढ़िया से तो चलिए एक और हम स कि रेसिपी कैसी लगी एक किसी करारी टिक्की की और आप लोग कब बना रहे हैं यह मुझे कॉमेंट करके जरूर बताएगा एक तम बढ़िया खसता करारी हमारी टिक्की बनकर की तयार हो गई है तो आपको कैसी लगी रेसिपी अच्छी लगियो तो लाइक कर ज़रूर कर दीजेगा नहीं पसंद आए तो डिसलाइक भी कर सकते हैं फिर सी मिलनेंगे एक नहीं वीडियो के साथ तब तक के लिए बाई